अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम खोया या मावा से ऐसी टेस्टी बर्फ़ी बनाएँगे। इसको खाकर आपको मज़ा आ जाएगा और इसको आप बार बार बनाना चाहेंगे। इसके लिए मैंने ये 200 ग्राम खोया लिया है, लगभग एक कप है ये खोए का, और इसको हम बारीक बारीक काट लेंगे और या फिर कद्दूकस भी हम इसको कर सकते हैं। और गैस पर रखकर हम इसको बस हल्का सा लाइट ब्राउन हमें इसको भूनना है, कलर चेंज नहीं होने देना है, बस थोड़ा सा ही, जिससे इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। देखिए ये भुन भुन गया है। इसमें फिर हम आधा कप से भी कम चीनी डालेंगे। आपकी मर्ज़ी है, आप अगर ज़्यादा खाना चाहते हैं तो थोड़ी ज़्यादा चीनी भी डाल सकते हैं। और इसको डालकर हम चलाते रहेंगे। ये मेल्ट हो गई है, चीनी जब डलती है तो उसमें पानी छोड़ती है। और ये फिर दो चम्मच मैंने Cocoa Powder के इसमें डाले हैं, इनको भी डालकर हम थोड़ा चलाएँगे और इसको भून लेंगे जब तक ये सारा इसमें जो पानी है वो सूख ना जाए और इसका सारा जो पानी है वो ख़त्म ना हो जाए, हम इसको भूनते रहेंगे। फिर हम इसमें एक चम्मच इलायची पाउडर का डालेंगे या फिर आप गुलाब जल भी डाल सकते हैं, जिससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। देखिए ये भुन गया है और फिर इसमें हम आधा कप मैदे का डालेंगे, जिससे हम इसकी कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी हो जाएगी और ये जमने लायक हो जाएगा। ये चला डालकर हम चलाते रहेंगे और इसको हमें थोड़ा गाढ़ा होने तक पकाते रहना है। आँच हमें हल्की ही रखनी है, आँच हमें बढ़ानी नहीं है। फिर किसी भी ट्रे में जिसमें आपको जमाना है उसमें एक बटर पेपर लगाकर उसको थोड़ा सा ऑयल लगाकर ग्रीस कर लेंगे और इसमें हम इसको डालकर जमा देंगे। इस पर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स कटे हुए जो भी आपके पास हैं वो इसके ऊपर लगा देंगे। मैंने बादाम लगाए हैं और आधा घंटे के लिए इसको हम बाहर ही छोड़ देंगे, आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। आधा घंटे बाद हम इसको कट कर लेंगे और ये इतनी टेस्टी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है कि आप इसको खाकर मज़ा आ जाएगा। और ये किसी भी गेस्ट के आगे भी आप रख सकते हैं या किसी भी ओकेज़न में आप इसको बना सकते हैं। बच्चों की तो ये मोस्ट फेवरेट होती है और उनको कभी भी बना के दे दो, ये बहुत उनको पसंद आती है।
और बच्चों की।
ये देखिए कितनी टेस्टी हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो like, share और subscribe कर दीजिए। देखिए मैं इसको तोड़कर आपको दिखा रही हूँ, ये कितनी नरम और सॉफ्ट बनी है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने अनुभव मेरे Easy Spicy Kitchen पर ज़रूर शेयर कीजिए। और आपका रेसिपी देखने के लिए शुक्रिया।